Hello and Welcome Friends, आज की ये विडियो टैली प्राइम की है और टैली प्राइम में हम गोडाउन का नाम प्रेंट करना सिखेंगे जो बील आप प्रेंट करके देते हैं तो उस पर गोडाउन का नाम प्रेंट होकर आता है अब यहाँ पर देख सकते हैं purchase voucher में है और यह रमन फार्मासी यानि क्रेडिटर पार्टी है और यहाँ पर विक्स अब यह विक्स तो आप जानते ही हैं विक्स की गोली खाते ही रहते होंगे या फिर नहीं भी खाते हो तो विक्स का तो नाम आपने सुनाई होगा तो यह Wix है और यह जो है यहाँ पर कितने pieces रखा हुआ है और इसकी यह सारी detail यहाँ पर है quantity 7000 pieces है और इस पर 1% का discount लगाया है एक परसंट का discount लगाने पर जो आपकी कीमत होगी ठीक है उससे 1% minus हो जाएगा तो यह minus हो करके और यहाँ पर आया हुआ इसी तरह से अब I don't know कि यह GoPro कौन सा item होता है sir ने लिख दिया है तो मुझे नहीं पता तो यहाँ पर 2% इस पर discount लगाया है ठीक है LED में LED पर 1% का discount है LED पर 1% का discount है और इसमें MRP option हमने नहीं चालू गिया है तो यह तो clear है अगर मैं इसका print निकालता हूँ alt के साथ P press करता हूँ और enter press करता हूँ फि गोडाउन का नाम यहाँ पर आ रहा है PD Academy एक गोडाउन है जहां Wix रखा हूँ है PN Academy दूसरा गोडाउन है और Gokro रखा हूँ है और LED देखिए यहाँ पर SVM में रखा हुआ है तो यह तीन गोडाउन हमने बनाए है और यह गोडाउन का नाम भी इस पर प्रिंट होकर आ रहा है अब यह नाम कब नहीं प्रिंट होगा देखिए आपके में सेटिंग कुछ इस तरह की होगी यहां पर Configure पर जाएए और Configure पर जाने के बाद यहां पर यह यह पर यह Show Go Down Name यह जो है No होगा आपके में और No होगा तो यह एक भी गोडाउन का नाम प्रिंट होकर नहीं आएगा आप देख सकते हैं यहां पर देख लिजिए ठीक है, तो यहाँ पर go down का name प्रिंट रोकर नहीं आ रहा है, ठीक है, तो go down का name प्रिंट रोकर आए, इसके लिए जरूरी है कि वहाँ से आप activate कर ले, आप go down कैसे बनाएंगे, वो भी बता देता हूँ, जैसे हमारे पास 3 go down है, और भी go down हम बना लेते हैं, यहाँ पर आ जा कतरारी नाम का go down है, ठीक है, कतरारी नाम की जगह है, जहाँ पर यह सारे go down जो है, बने हुए है, तो एक और go down में बनाता हूँ, ठीक है, go down कैसे बनाएंगे, यहाँ पर multi master पर जाना पड़ेगा, और multi master पर जाने का बता, multi create करना पड़ेगा, यहाँ पर चल करके, देवरिया, तो ये एक साथ कई गोडाउन साब बना सकता है, इसमें ये फायदा है, अब ये किसके अंडर में जाएगा, तो ये सब जो है कतरारी के अंडर में रहेगा, जहां पर ये PDA Academy और PN Academy और SBM है, इसके बाद नीचे आते हैं, अब माली ये रागो नगर गोडाउन ब ये सब जो है, कंट्रोल कहां से होगा, कतरारी से होगा, इसलिए मैं कतरारी के अंडर इसको डाल रहा हूँ, अब यहां से कंट्रोल एप्रेस कर देता हूँ, तो ये देख सकते हैं, कि ये अलग से दो गोडाउन यहां पर आ चुका है, ठीक है, अब यहां पर हमको एंटरी पास करनी है, purchase में, तो यहाँ पर चलते हैं, यहाँ पर कुछ भी हम डाल देते हैं, supplier का invoice number, और यहाँ पर वो date आएगे, जिस date पर हो रही है, फिर यहाँ पर रमन फार्मा, एंटरफेस करते हुए, नीचे आजाईए, एंटरफेस करके नीचे आईए, नीचे आईए, और फिर यहाँ पर आएगा purchase account का लेज़ा, तो यहाँ पर आएगा, तो जैसे माल लिजे, कि stock item है, like wix, तो यहाँ पर wix ले ले लेते हैं, और यहाँ पर, देखिए go down का नाम आगया है, तो यहाँ पर new colony go down में रखता हूँ है इसको, ठीक है, और माल लिजे, wix की 700 quantity जो है, new colony go down में रख्की हुई है, इस पर 2% का discount भी मिला हुआ है, इसी तरह से रागोन अगर go down की बात करेंगे, तो यह रागोन अगर go down है, और रागोन अगर go down में कितना wix रखा हुआ है, तो यहाँ पर 780 quantity इसकी रख्की हुई है, और 2% का discount इस पर भी है, ठीक है, इसमें कुछ और भी बढ़ा लेते हैं, तो यहाँ पर जो PD Academy है, यहाँ पर wix का amount बढ़ा देते हैं, like 600 quantity और हम बढ़ा देते हैं, ठीक है, और 2% का discount है, तो discount जो है, 2% का discount इसक accept करा सकते हैं, इस तरीके से, यह बिलको no रखना है, एंटर प्रेस करना है, एंटर प्रेस करना है, और इसको accept करा लेगा है, अब जब इसे दो बार D प्रेस करना है, और यहाँ पर आजाना है, इस तरीके से, और यहाँ पर alt के साथ P प्रेस करना है, और एंटर प्रेस करना है अब यहां high button press किजिए और यहां पर देख पाएंगे कि यहां पर आपको सिर्फ नाम दिखाई पड़ रहा है discount का column है quantity का column है amount है और नाम दिखाई पड़ रहा है कोई go down का नाम नहीं दिखाई पड़ रहा है go down का नाम कैसे दिखेगा Godown का नाम देखने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा C प्रेस करना है keyboard से यहाँ पर आने के बाद और यहाँ से Godown का नाम और address दुनों print हो जाएगा देखिए Godown का नाम कैसे print होगा और address कैसे print होगा दुनों बताता हूँ पहले तो Godown का name print कर देते हैं तो यह yes कर दिया आपने show Godown name तो यह yes कर दिया अब यहाँ पर है show Godown address तो Godown का address भी print करना है तो भी yes कर दिजिए यह हो गया control A प्रेस कीजिए preview पर क्लिक कीजिए अब यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ Godown का नाम और address दोनों print होकर आपके सामने आ गया है देख सकते हैं ठीक है तो I hope कि यह बात समझ में आ रही होगी कि यह कैसे करना है ठीक है अगर आपको यह video पसंद आती हो तो आप से share कर सकते हैं और इसी तरह की कुछ और videos की demand हो तो आप मुझे बता सकते हैं thank you for watching this video